हाय एवरीबॉडी, जैसा कि आप लोग सब जान रहे हैं कि 2025 के लिए डीएवी के तरफ से नोटिफिकेशन आ चुका है, नोटिफाई कर दिए हैं स्टूडेंट को कि आपका एग्जाम जल्द से जल्द कंडक्ट करवा लिया जाएगा और भी 2025 में आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। लेकिन अभी से ही वो नोटिफाई कर दिए हैं। जैसा कि आप website पे विजिट करते हैं डीएवी सीएमसी का, तो वहाँ पे आपको लिखा हुआ आ रहा है 25 के लिए कुछ अपडेट्स आए थे। तो हम जैसे ही अपडेट्स आए थे हम आपको वो वीडियो बनाकर आपको अपडेट कर दिए थे। तो यहाँ पे क्या है कि आपको स्टेप वाइज अपडेट दिया जाएगा। डीएवी के रिगार्डिंग जो भी एक एक पॉइंट को यहाँ पे मिस नहीं किया जाएगा। तो चैनल के साथ आप बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर, कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर देंगे। और आप Telegram चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा, इसी चैनल का नाम से है, आप जाइएगा, लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और 2024 में जैसे एग्जाम हुआ था, क्या हुआ था, कैसे हुआ था, सब एक Playlist में दिया हुआ है। आप चाहें तो प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं। डीएवी का सैलरी भी आपको वहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो इस वीडियो में आपको यहाँ पे ये बताया जाएगा कि जो कैंडिडेट पहले से सीबीटी क्वालिफाइड हैं और अभी वर्क कर रहे हैं, ठीक है, डीएवी में कहीं ना कहीं सभी लोग वर्क कर ही रहे होंगे, बहुत कैंडिडेट का हुआ था और बहुत कैंडिडेट का नहीं भी हुआ है। और हम आप लोग को ये भी मालूम है कि जो डीएवी सीबीटी एग्जाम हुई थी, जो उसका एक सर्टिफिकेट दिए थे, प्रोविजनल सर्टिफिकेट, उसका जो वैलिडिटी था वन ईयर के लिए था, ठीक है। तो ये जो वैलिडिटी वन ईयर का था, आप लोग देखे होंगे कि मार्च में आपका रिजल्ट दिया गया था, तो मार्च टू मार्च ये समझ लीजिए, तो आपका मार्च में जो वैलिडिटी है कार्ड का वो ख़त्म होने वाला है। तो क्या उनको फिर से ये जो ख़त्म हो जाएगा तो क्या उनको फिर से देना पड़ेगा? तो हम ये बता रहे हैं कि यहाँ पे आपको देना पड़ेगा या नहीं देना पड़ेगा, तो बिल्कुल आपको फिर से देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे कुछ टर्म कंडीशन है, है ना, कुछ टर्म कंडीशन है कि किनको देना पड़ेगा। तो वीडियो के साथ आप बने रहिएगा, ठीक है, पूरा लास्ट तक वीडियो देखिए, आपको सारा पॉइंट्स यहाँ पे समझाया जाएगा। Fresher candidate, ad hoc basis, contractual, without CBT, official notification आपको कब तक, ऐसा नोटिफिकेशन आ चुका है, लेकिन ऑफिशियल एक्चुअल में जो नोटिफिकेशन होता है सारा कुछ उसमें दिया हुआ रहेगा, क्राइटेरिया क्या है, कैसे, एज वाइज सारा कुछ रहेगा, ठीक है। और जो पोस्ट को अपग्रेड करना चाहते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। तो फर्स्ट में हम यही डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट भी देख रहे होंगे मेरा वीडियो जो ऑलरेडी सीबीटी क्वालिफाइड है, तो उनको ये वीडियो देख के फिर वो आगे देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, क्योंकि आपको यहीं से क्लियर हो जाएगा तो आगे की जरूरत, जिनका क्लियर नहीं होगा वो आगे भी देख सकते हैं, मतलब जिनको फिर से देना है। तो देखिए, जो फिलहाल अभी डीएवी में वर्क कर रहे हैं, ठीक है, जो डीएवी में वर्क कर रहे हैं और उनका जो पोस्ट है एक्चुअल में परमानेंट बेसिस पे हुआ है, ठीक है। परमानेंट बेसिस कहने का मतलब ये चीज़ कि आपको पे स्केल दिया गया होगा, जो भी आप पोस्ट में गए होंगे, पीआरटी, टीजीटी और या पीजीटी, जो भी है आपका मिनिस्ट्रियल पोस्ट हो गया या कोई भी किसी तरह कोई भी पोस्ट में अगर परमानेंट आपका हुआ है, ठीक है। किसी किसी का क्या है कि कोई बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका डायरेक्ट रिक्रूट हुआ है तो परमानेंट उनको दिया जा रहा है, उनका सैलरी भी जो है परमानेंट बेसिस पे दिया जा रहा है, पीएफ वगैरह सारा कुछ उनका खुला हुआ है। तो ऐसे कैंडिडेट जो मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आपको दोबारा सीबीटी देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको ऑलरेडी परमानेंट कर दिया गया है। तो अब वो सीबीटी देंगे कौन? तो देखिए, जिनका डीएवी में अभी नहीं हुआ है और जो डीएवी में कर भी रहे हैं तो उनको एडॉक बेसिस पे रखा गया है, कॉन्ट्रेक्चुअल पे रखा गया है और उनको अभी फ़िलहाल परमानेंट नहीं किया गया है, ठीक है। मतलब कि आपको भी परमानेंट किया जाएगा, लेकिन आपके साथ कुछ टर्म कंडीशन होंगे, आपको आपसे आ, मतलब सेटिस्फाइड भी होंगे, लेकिन बहुत जगह परमानेंट जल्दी नहीं करते हैं। और कुछ कुछ स्कूल्स में है कि आप अच्छे हैं तो तुरंत कर देते हैं परमानेंट, और स्टार्टिंग में ही किए होंगे। तो जिनका परमानेंट है वो तो आपको देना नहीं है, लेकिन जिनका परमानेंट नहीं है वो कैंडिडेट आपको फिर से सीबीटी Exam देना होगा, ऐसा बोला गया है। थ्री इयर्स के अंडर में आपको परमानेंट किया जाएगा और तीन बार में आपको इस बार सीबीटी Exam देते हैं, अगर नहीं भी क्वालिफाइड होते तो ऐसा नहीं है कि आपको स्कूल से हटा दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी आप सीबीटी क्वालिफाइड हैं और उसके थ्रू गए हैं तो हटाया नहीं जाएगा आपको। लेकिन हाँ, आपको थ्री इयर्स के अंदर में एक बार और क्वालिफाइड कर लेना होगा। जैसे कि अगर बोला गया था तो हमेशा ही क्वालिफाइड के जब जब Exam होगी दो तीन साल में, तो दो बार आप क्वालिफाइड कर जाते हैं तो आपको श्योर है कि परमानेंट कर दिया जाएगा। और हो सके इसी बार क्वालिफाइड करके आप वहाँ पे दिखाइएगा कागज़ तो आपको फिर से परमानेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे कैंडिडेट आप देंगे। और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि फ्रेशर कैंडिडेट, तो फ्रेशर कैंडिडेट तो उनको तो cbt Exam देना ही देना है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। और जो एडॉक बेसिस पे वर्क कर रहे हैं और उनका सीबीटी भी क्वालिफाइड है तो उनको भी देना है परमानेंट होने के लिए। और जो कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रेक्चुअल है, जो जैसे कि आ, मतलब कॉन्ट्रेक्चुअल मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रखा गया है उनको, है ना, और विदाउट सीबीटी कॉन्ट्रेक्चुअल एक ही कह सकते हैं हम लोग यहाँ पे, है ना, जिनका सीबीटी नहीं है तो ऐसे सीबीटी को देना ही है। और कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स को भी आपको वहाँ पे Exam देना है ताकि आप अपना जॉब को वहाँ पे सिक्योर कर ले। अगर आप सीबीटी क्वालिफाइड कर जाते हैं तो जिनका परमानेंट नहीं है और कॉन्ट्रेक्चुअल नहीं है और पहले से सीबीटी क्वालिफाइड है तो ऐसे कैंडिडेट को परमानेंट होने का चांसेस बढ़ जाता है। तो आप सीबीटी फिर से भरिएगा जो जिनका परमानेंट नहीं है, बाकी सब लोग cbt Exam देंगे जो भी है, ओके। अब बात करते हैं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन, देखिए अक्टूबर में आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ऐसे नोटिफिकेशन तो दे दिया है, लेकिन ऑफिशियल आएगा जिसमें आपका एज वगैरह सारा कुछ दिया हुआ रहेगा। अभी तो फिलहाल एक छोटा सा नोटिफिकेशन था ताकि आपको रिमाइंड कर दिए कि हाँ हम लोग 2025 में ही Exam लेंगे, 2024 में दोबारा Exam नहीं होगा, क्योंकि एक साल में दो बार Exam लेने के लिए बोला गया था लेकिन प्रॉमिस नहीं किया था। तो एक बार Exam हो गई थी, तो अब नेक्स्ट टाइम 2025 में होगा, ओके। अब बात करते हैं कि अगर बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो अपना पोस्ट को ये अपग्रेड करना चाह रहे हैं, है ना, मतलब कि आपका परमानेंट भी है लेकिन आप चाह रहे हो कि नहीं हम अगर टीजीटी में है तो आप पीजीटी का क्वालिफाइड करेंगे, तो आप श्योर परमानेंट वाले कैंडिडेट भी पीजीटी दे सकते हैं। अगर पीजीटी देना चाहते हैं या टीजीटी है आपका, या फिर पीआरटी में आपका ज्वाइन हुआ है तो पीआरटी का पे स्केल मिल रहा होगा, तो आप टीजीटी जाना चाहते हैं, आपको उस टाइप से हो गया है, तो आप ये फिर से जो भी पोस्ट आएगा उस पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिएगा। जैसा फॉर्म फिलअप किए थे ऐसे फॉर्म फिलअप करके आप कैसे नॉर्मल गवर्नमेंट जॉब में भी आपका तो दूसरा गवर्नमेंट जॉब लगता है तो एक जॉब को क्विट करके दूसरा जगह चले जाते हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे भी आप टीजीटी पोस्ट पे हैं, आप पीजीटी में जाना चाहते हैं तो ऑब्वियस आप उसका फॉर्म फिलअप कीजिए, निकालिए और उसके बाद फिर से इंटरव्यू दीजिए। और आप तो ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं परमानेंट बेसिस पे, तो आप इंटरव्यू देने जाएंगे तो आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, है ना। और हो सके तो आपको पे स्केल भी ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि पीजीटी का पे स्केल ज़्यादा है, पीआरटी का टीजीटी का ज़्यादा है पीआरटी के कंपेरिजन में, तो ऐसे होता है। तो I hope कि आपको इस वीडियो में लगभग क्लियर हो चुका होगा और आपको हम ये चीज़ ऑलरेडी बोल चुके हैं कि हम आपको यहाँ पे अपडेट देते रहेंगे। और प्लस में रही बात सिलेबस की, तो हम सिलेबस के लिए भी देख रहे हैं। अभी मेरे पास पीजीटी बायोलॉजी का सिलेबस आपके आपको हम दे देंगे। एग्जैक्ट सिलेबस नहीं है, ऑफिशियल सिलेबस नहीं जारी करते हैं, लेकिन हमको हम आपको ऐसा सिलेबस देंगे जिससे आप पढ़ोगे तो आप क्लियर कर जाओगे। तो I hope कि वीडियो में आ, सारा कुछ समझ में आ गया होगा। पीआरटी, टीजीटी वगैरह जो भी हम देखते हैं सब्जेक्ट वाइज जैसा होगा हम सिलेबस आपको देंगे। So bye, take care everyone.